विरासत बचाने राइवरेली पहुंचे राहुल गांधी सोनिया ने दिया परिवार के स्यासी वारिस का भी संदेश राहुल गांधी को राइवरेली के रण में उतार कर कॉंग्रिस निता सुने गांधी ने एक तीर से कई निशाने साथ हैं यह संदेश त्या गया है कि गां को राह परियंगा गांदी की मैदान में उतरनी की चर्चाय थी सुंत्रो के नुसा राहूल गांदी ने यूपि से चुनावल लड़ने से इंकार कर दिया था से मैंने विरासत का हवाला देकर राय बरेली के लिए मनाए गया क्योंकि विपरीत प्रस्तितियों में भी राय बरेली की जनता ने कॉंग्रेस का साथ नहीं छोड़ा इस पर राहुल ने हामी भरी और अंतिन दिन नामांकन किया मेठी से गांधी परिवार के भरोस्रे मन रहे कि शोड़ाज शर्मा पर दाओं लगाए गया है वरिष्ट पत्रकार रामदर त्रिपाठी का तर्ख है कि राहुल प्रियंक का दोनों लड़ते तो निश्चत ही कारे करताओं को उत्साह पड़ता पर अनिसीटों पर फोकस करना मुश्किल होता राहुल गांधी का करद रा सिंग को फिर से मैदान मोता रहा है विडाय बरेली से पिछले लोग सवशनाव में सुने गांधी से हार गए थे भास्पार उन्हें पहले मंत्री शोतन्द प्रभार बनाकर उनका कद बढ़ाया वर्ष्ट 2009 में कॉंग्रिस को यहां 72.2 तिन फीश्टी वोट मिले थे जबक कर भास्पा के साथ हैं इसलिए कॉंग्रिस के साथ जाने वाले ब्रहामन वोटों में सेंद लगनीते हैं प्रियंका चुनाव लड़ती तो क्या होता इस सवाल पर साकित डिगरी कॉलेज की प्रॉफेसर अनिल सिंग कहते हैं इस्थानी तोर पर भले ही माना जा रहा है कि र लेकर राष्ट्र पर प्रियंका का ना लड़ना पार्टी के लिए ज्यादा फाइदेमंद हैं वेजटार प्रचारक के रूप में सवी सीटों पर प्रचार कर सकेंगी यानि नुक्सान कम और फायदा ज्यादा है दूसी तरह भाजपा की कॉंग्रिस को घर में ही घेड़न होगी समय तक भले ही नमाने लेकिन सची है कि अमीठी में गांधी परिवार का परभाव कुछ कम हुआ है इंद्रा और संजे भी हारे थे वरिष्ट पत्रिकार राजखरना कहते हैं कि 1970 के चुनाव में अरु नहरु जीते थे राहुल केंद्रित रहे चुनाव इसलिए प्र का कहना है कि कॉंगरिस का चुनावी अभ्यान को शलता से चलाने के लिए ही प्रियांका गांधी को चुनावी लड़ाई में नहीं उतारा गया है हाला कि उनकी चुनाव नहीं लड़ने का बड़ा कारण वंश्वात के आरूप है सोनिया पहले ही राजसभा सदसे हैं राइबरिली छोड़ सकते हैं इसके बाद उप्शुनाव में प्रियांका को तार कर संसर बेजने की तयारी है